GOPALGANJ में एक बार फिर GOPALGANJ के एसपी के द्वारा CSP Loot कांड का उद्भेदन कर दिया गया है। यानी 9/12/2023 को लगभग 11 बज रहे थे, उसी समय बाइक सवार अपराधियों ने मिसिर बतरहा में स्टेट बैंक के सीएसपी से लूट काट की थी। यानी श्रीपुर ओपी में मिसिर बतहरा पड़ता है, वहां पर उनके द्वारा लूट कांड किया गया था। उसके बाद वो मौके से फरार हो गए थे। पुलिस लगातार उन्हें ढूंढ रही थी। एसआईटी के टीम के द्वारा और अन्य पुलिस के साथ मिलकर दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसमें मुख्य अभियुक्त सचिन कुमार एवं विकास कुमार थे। इन दोनों की गिरफ्तारी की गई और इनके पास से लूटी गई एक बाइक और देसी कट्टा, जिंदा दो कारतूस, एक दो एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन जिसमें एक लूटी गई थी, दो हज़ार रुपया नकद, वो भी लूट के पैसे थे, हेलमेट एक, जूता एवं जैकेट लूट में जो प्रयुक्त थे वो बरामद किए गए हैं। हालांकि इन पर मीरगंज में दोनों पर एक एक मामले दर्ज हैं पूर्व से भी। और सचिन कुमार जो हैं वो हरखौली पूरब टोला यानी मीरगंज थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं, वहीं विकास कुमार पिपरा खास यानी मीरगंज थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। पुलिस ने इन दोनों को पकड़ लिया है। इनके साथ दो अन्य साथी भी थे, उनकी भी गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी चल रही है।
माह में श्रीपुर थाना अंतर्गत का स्टेट बैंक का सीएसपी है, उसको अज्ञात अपराधियों के द्वारा हथियार के बल पर लूट लिया गया था और इसमें एक एसआईटी का गठन किया गया था। एसआईटी लगातार इस घटना को उद्भेदन के लिए प्रयासरत थी और एसआईटी के द्वारा इस घटना में तकनीकी अनुसंधान और मानवीय सूचना के आधार पर जो दो अपराधी हैं घटना में शामिल, उनको गिरफ्तार किया है। अपराधियों के पास से जो देसी कट्टा है, एक देसी कट्टा बरामद हुआ है, दो जिंदा कारतूस बरामद हुआ है और घटना में जो बाइक प्रयुक्त की गई थी उस बाइक को भी बरामद किया गया है और साथ ही लूट की जो मोबाइल है और कुछ नकद राशि भी बरामद की गई है। और अपराधियों ने जो हेलमेट और जैकेट और जो जूता पहना पहन रखा था अपराध के समय, उसको भी हम लोगों ने सीज किया है और उसको साक्ष्य के रूप में माननीय न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा। और जो गिरफ्तार अपराधी हैं उसमें से एक है सचिन कुमार, जो थाना मीरगंज का रहने वाला, ये पुराना क्रिमिनल रहा है और 2023 जो हम लोगों ने पिछले साल भी इसको दो आर्म्स एक्ट के केसेज में जेल भेजा था। और जो दूसरा अपराधी है उसका नाम है विकास कुमार, वो भी मीरगंज थाने का रहने वाला है। और इस प्रकार से इसमें से एक अपराधी अभी फरार चल रहा है जिसकी गिरफ्तारी के लिए एसआईटी लगातार छापेमारी कर रही है, वो भी एक कुख्यात अपराधी है। और इस प्रकार से टीम ने काफ़ी अच्छा काम किया है, तो इसको हम लोग एक प्रशस्ति पत्र सूचसेवांग देकर पूरी टीम को सम्मानित करेंगे।
जिस केस में जमानत मिल चुका है उसे रद्द भी कराने की पुलिस अनुशंसा करेगी।
जिन केस में जमानत मिला उस केस में भी हम लोग जमानत रद्द की कार्रवाई करेंगे। और ऐसे सभी केसेज जिसमें अपराधी, कुख्यात अपराधी जो हत्या और लूट में शामिल है और बे जेल से छूटने के बाद अगर किसी तरह का अपराध करते हैं तो हम लोग पुराने केस में भी उनका बेल रद्द कराने की प्रक्रिया को अपनाया जा रहा है।
वहीं एसपी ने कहा कि इन पर स्पीडी ट्रायल चलाकर जल्द इन्हें न्यायालय से सजा दिलवाया जाएगा। अगर आप हमारा चैनल यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।